Hello everyone, welcome back to my channel One Step for Education. आज की आपकी Worksheet है Worksheet नंबर 84, कार्यपत्रक 84। ये आपकी कॉमन Worksheet है Class 6 to 8 के लिए। Date is 10 October 2020। ये आपकी Saturday की Worksheet है। आइए देखते हैं आपकी Worksheet. आज की आपकी Worksheet कला संबंधित Worksheet है। आइए देखते हैं। कला जीवन का ऐसा तरीका है जो हमारे जीवन को सजाता और संवारता है। कुछ प्रमुख कलाएं चित्रकला, गायन, वादन, अभिनय, पाक कला आदि। इसमें आपको कला के बारे में बताया हुआ है। चित्रकला जो आप ड्राइंग करते हो, गायन जो सिंगिंग करते हैं, वादन जो इंस्ट्रूमेंट प्ले करते हैं, अभिनय जो लोग एक्टिंग करते हैं, पाक कला मीन्स जो कुकिंग होती है आदि को तो आप जानते ही हैं। ये हमारे जीवन और संस्कृति के अंग है। चित्रकला हमारे जीवन और मन को रंगीन बनाता है, तो नृत्य कला अभ्यास और मनोरंजन का तरीका है। इन सब चीज़ों से हमारा जीवन, चित्रकला से हमारा जीवन रंगीन बनता है और नृत्य कला से हम अभ्यास और हमारा मनोरंजन होता है, एंटरटेनमेंट होता है। भोजन पकाने की कला का प्रयोग आपकी माँ रसोई में करती है। इसके ना रहने पर आपका जीवन स्वाधीन हो जाएगा। अगर भोजन ही नहीं होगा तो हमारा जीवन कैसा हो जाएगा? स्वाधीन। ये तो आप जानते ही हैं। ज्ञान और विज्ञान ने जहाँ हमारे जीवन को सुविधाजनक बनाया और प्रगति की राह पर चलना सिखाया, वहीं पर कलाओं ने हमारे जीवन को सुंदर बनाया। प्राचीन काल से ही 64 प्रकार की कलाएं बताई जाती हैं। कुछ कलाएं जानना मनुष्य के सभ्यता, संस्कृति और चरित्र के विकास के लिए आवश्यक है। आपको यहाँ बताया हुआ है कि टोटल कलाएं प्राचीन काल में कितने प्रकार की थी, 64 प्रकार की। उसमें से कुछ मनुष्य को जानना जरूरी होता है सभ्यता, संस्कृति और चरित्र के लिए। आप जाने अनजाने में बहुत सी कलाओं का प्रयोग करते हैं। जब शरीर और मन थकता है तो संगीत हमारी थकान को मिटाता है। जब लोग प्रसन्न होते हैं तो गुनगुनाने या नृत्य करने लगते हैं। यह मनुष्य का सहज स्वभाव है। ये आप जानते ही हैं। जब हम थकते हैं और उसके बाद हम कोई म्यूज़िक सुनते हैं, कोई संगीत सुनते हैं तो हमारी थकान उतर जाती है। और जब हम खुश होते हैं, प्रसन्न होते हैं तो हमारा कोई गाना गुनगुनाने या डांस करने का मन होता है। उसके बाद आप भी विचार कीजिए कि आपकी किस कला में रुचि है। यदि आप कुछ गाते हैं तो उसे रिकॉर्ड करके अपने स्कूल के ग्रुप पर भेजिए। अगर आप गाने में इंटरेस्टेड हो और आपको गाना पसंद है तो आप अपनी वॉइस रिकॉर्ड करके स्कूल के ग्रुप पर डाल सकते हैं।
आपके स्कूल, पड़ोस या घर में जो भी आपके विचार से अच्छा चित्र बनाते हैं, गाते हैं, वादन, नृत्य, डांस आदि करते हैं, उनकी सूची बनाइए। अब आपको ये कुछ क्वेश्चंस दिए हुए हैं, वन बाय वन आइए इनके आंसर्स देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आपका यही है कि अगर आपके स्कूल के पास या आपके पड़ोस में कोई अच्छा चित्र बनाते हैं, गाते हैं, वादन यानी कुछ प्ले करते हैं या डांस करते हैं, आपको उनकी सूची बनानी है। आइए देखते हैं आपका आंसर। आप अपना आंसर इस तरीके से लिख सकते हैं। जो भी आपके आसपास चित्र बनाते हैं, इधर आप उनका नाम लिख सकते हैं। मैंने लिखा है, हमारे पड़ोस में एक चाचा है, वो बहुत अच्छे चित्र बनाते हैं। नृत्य में मैंने लिखा है, मेरी दादी को नृत्य का शौक है, वो कथक जानती हैं। और हमारे स्कूल में एक अध्यापक है, वो बहुत अच्छा गाते हैं और वादन भी बजाते हैं। आप इस तरीके से अपना आंसर लिख सकते हैं। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू आपका। कुछ वाद बाजा मुँह से फूंक कर, कुछ तार से, कुछ थाप अर्थात पीट कर बजाए जाते हैं। इन्हें चित्र के द्वारा पहचान कर नाम आगे लिखिए। इधर आपको कुछ वाद दिए हुए हैं, इंस्ट्रूमेंट दिए हुए हैं, आपको इनका नाम बताना है, इन्हीं के सामने आपको इनका नाम लिखना है। ये देखते हैं, सबसे ऊपर आपको पियानो कीबोर्ड दिया हुआ है, ये कीबोर्ड पियानो है। उसके बाद आपको इधर बांसुरी दिख रही है, इधर शहनाई है, ये ये आपका ड्रम सेट है, इधर सितार है, ये आपका पियानो है, ये गिटार है और इधर तबला और लास्ट में आपको क्या दिया हुआ है, वायलिन। ये आपको इंस्ट्रूमेंट दिए हुए हैं, कुछ वाद्य दिए हुए हैं। इनमें से कुछ हम फूंक कर बजाते हैं, जो हवा की हेल्प से मुँह से हवा निकाल कर बजाते हैं, और कुछ को हम थाप मार कर बजाते हैं, जैसे कि तबला और ड्रम सेट, और कुछ को हम पीट कर बजाते हैं। तो ये थे आपका क्वेश्चन नंबर टू। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री। संगीत में गायन और वादन दो प्रकार की कलाएँ हैं, इनमें से आपको क्या अच्छा लगता है और क्यों अच्छा लगता है लिखिए। आपको बताना है कि आपको संगीत के इधर आपसे पूछा हुआ है, संगीत के दो प्रकार है, गायन और वादन। गायन मीन्स गाना और वादन मीन्स बजाना। तो आपको इन दोनों में से क्या पसंद है और क्यों पसंद है, तो आप उत्तर में बता सकते हैं जो भी आपको पसंद हो। मैंने लिखा है, संगीत में मुझे वादन पसंद है क्योंकि हर वाद का अपना महत्व होता है और हर वाद की ध्वनि विभिन्न विभिन्न मीन्स अलग होती है। इन विभिन्न प्रकार इन विभिन्न प्रकार के वाद की ध्वनियों का हमारे मन मस्तिष्क पर सकारात्मक रूप से प्रभाव पड़ता है। ये जितने भी वाद होते हैं इनकी ध्वनि क्या पैदा करती है हमारे मस्तिष्क में, पॉजिटिविटी, सकारात्मक। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कलाओं के क्षेत्र में भी सम्मान और कैरियर बन सकता है। लता मंगेशकर को आज दुनिया जानती है। उस्ताद बिस्मिल्लाह खां को कौन भूल सकता है, ये भारत रत्न है। आप जितने गायक, वादक और नृत्यांगना को जानते हैं उनकी सूची बनाइए। किसी एक प्रसिद्ध गायक या वादक के बारे में लिखिए। आपको जितने भी भारत के फेमस गायक, वादक और नृत्यांगना हैं उनके बारे में बताना है और उनमें से किसी एक की सूची बन के बारे में, प्रसिद्ध गायक या वादक के बारे में लिखना है। तो मैंने पहले आप इस तरीके से गायक बताएंगे। भारत के सर्वोत्कृष्ट गायक और गायिका है लता मंगेशकर, आशा भोसले, किशोर कुमार, मोहम्मद रफ़ी और ए आर रहमान। आप और भी नाम लिख सकते हैं। उसके बाद भारत के प्रसिद्ध वादक है पंडित हरिप्रसाद जो कि बांसुरी वादक है, पंडित रविशंकर जो कि सितार वादक है, बिस्मिल्लाह खान जो कि शहनाई वादक थे। उसके बाद आपको बताना है भारत के प्रसिद्ध नृत्यांगना। तो आप इधर रुक्मिणी देवी का नाम लिख सकते हैं जो कि भरतनाट्यम करती थी, और पंडित बिरजू महाराज जो कि कथक करते थे। ऐसे आप नाम बता सकते हैं भारत के प्रसिद्ध नृत्यांगना का। उसके बाद आप किसी एक गायक या वादक के बारे में कुछ लिखना है आपको। तो मैंने लता मंगेशकर जी के बारे में लिखा है। देखते हैं, लता मंगेशकर अपनी आवाज़ के लिए भारत ही क्या पूरी दुनिया की सबसे लोकप्रिय और आदरणीय गायिका है। मतलब लता मंगेशकर जी भारत में ही नहीं पूरे वर्ल्ड में बहुत फेमस हैं। उनके पिता पंडित दीनानाथ मंगेशकर रंगमंच के कलाकार और गायक थे। उनके पिताजी भी गायक थे। उन्होंने तकरीबन एक हज़ार से ज़्यादा हिंदी फिल्मों के लिए गाने गाए हैं और साथ ही उन्होंने विदेशी भाषाओं में भी गायक गाए। जो तो लता मंगेशकर जी हैं उन्होंने तकरीबन एक हज़ार सॉन्ग गाए हैं हिंदी फिल्मों के लिए और उन्होंने हिंदी फिल्मों के साथ साथ विदेशी भाषाओं में भी अपना गायन किया है। तो ये थी आपकी आज की Worksheet, ये आपकी इस म्यूज़िक की Worksheet थी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और आप मुझे कमेंट सेक्शन में भी कमेंट करके बता सकते हैं आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। Thank you.